नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है Vajapar Stud Farm के पार्ट टू के अंदर। आपने पार्ट फर्स्ट के अंदर देखा केसरिया घोड़ा और केसरिया घोड़ा कैसे सर के पास में आया, किन किन रिंगों में विनर बना, क्या केसरिया की कवरिंग फीस है और कैसे केसरिया केसरिया बना, कैसे केसरिया पॉपुलर पॉपुलर हुआ, ये सारी चीज़ें आपने पहले वीडियो में जानी। पर केसरिया इस इलाके का मेरे को लगता है कि इतना मशहूर घोड़ा है कि अगर हम एक वीडियो में बात करें तो दो ढाई घंटे की पिक्चर बन जाए, जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया था। तो हम कुछ टॉपिक थे, हमने उस वीडियो में बात करी भाई केसरिया केसरिया कैसे बना। पर हमारे को ये भी पता है कि बहुत सारी सर रिंगों में लेके गए या बहुत सारी जगह पे लेके गए तो वहाँ थोड़ी सी केसरिया को लेके विवाद की स्थिति भी पैदा हुई।
जी।
क्यों सर? तो मेरे को लगता है कि भाई अगर हमने प्लस में बात करी तो भाई हम माइनस में, क्योंकि देखो आप जानते हो इंडियन डिस्कवरी प्लस और माइनस दोनों में बात करता है, चाहे से वो फिर वो कंट्रोवर्सी वाली बात हो या फिर वो कैसी भी बात हो।
बिल्कुल। जी।
तो सर मैं बात करूंगा इस वीडियो में, जैसे कि बहुत सारी रिंगों में केसरिया जाता है, आप विवाद खड़ा कर देते हो, तो वो वास्तव में विवाद जेन्युइन रहता है कि घोड़े के हक के लिए आप लड़ते हो या फिर आपने जो घोड़े पे मेहनत करी है उस मेहनत के लिए आप लड़ते हो?
हम्म। जी। देखिए, हम्म। देखो प्रदीप भाई, क्या होता है कि <clears throat> पूरी साल हम मेहनत करते हैं, ठीक है, उसके खाने पीने में इतना खर्चा करते हैं, घोड़े के ग्रूमिंग में खर्चा करते हैं, जो बेस्ट होता है ना वो सारा करते हैं हम, जो कर सकते हैं हम तो करते हैं।
बिल्कुल, जो कर सकते हैं हम।
हमारे जो बंदे हैं ना वो भी इतनी श्रद्धा से मेहनत करते हैं, दो दो घंटे तक घोड़े को घिसते रहते हैं, उसको कसरत कराते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
कसरत में आप देखो घोड़े की कसरत होती है, साथ में बंदे की भी कसरत होती है।
अरे बंदा अभी देखो वीडियो में ही देखो, बंदा घोड़ा भगता है, बंदा बंदा पीछे भगता है, तो उसकी भी ट्रॉट बराबर ही होती है।
हाँ। हाँ। घोड़ा पाँच किलोमीटर भागेगा तो बंदा भी पाँच किलोमीटर भागेगा।
बिल्कुल,
अब ये सब करने के बाद जब शो में जाते हैं तो शो में क्या होता है कि अ, अपने साथ वो बोलते हैं ना कि अ, जैसे पहले से सब फिक्स्ड है,
यानी कि भेदभाव बोल सकते हैं।
हाँ, भेदभाव कि इस घोड़े को नहीं जिताना है, तो कोई भी रीजंस निकाल के अ, घोड़े के नंबर काटते हैं।
हम्म।
और दुख तो तब होता है देखो प्रदीप भाई कि सामने जो घोड़े नंबर लाते हैं वो लैम होते हैं, उसमें कोई ना कोई डिफेक्ट होती है।
हम्म बिल्कुल।
अब उनको प्रूव करके भी दिखाओ तो वो तो मानने को तैयार नहीं होते हैं।
तो लैम तो वो जब देखेंगे ना, जब अब सेटिंग हो ही गई, स्पॉन्सरशिप के नाम पे पैसा दे दिया, तो लैम दिखेगा कहाँ?
देखो प्रदीप भाई, क्या करते हैं, कैसे होता है, उनका क्या सेटिंग होता है वो अपने को नहीं पता, उसमें अपन जाना भी नहीं चाहते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उनके रिलेशन की वजह से है, जो भी है वो उनका लुकआउट है। लेकिन अपने को तो एक चीज़ पता है कि हम इतनी मेहनत करते हैं, हमारे बंदे इतनी मेहनत करते हैं, और एंड में जाके ये जब होता है ना तो दुख होता है अपने को। तो उस टाइम पे हमसे रहा नहीं जाता।
क्यों सर, आपसे क्यों नहीं रहा जाता? और भी तो लोग हैं मार्केट में, आपके साथ ही गलत होता है क्या? मार्केट में उतने सारे लोग हैं, वो घोड़ा लेके जाते हैं, पीछे अपने टेंट में जाके उन लोगों को, जजों को भी गाली देते हैं, पर सामने जाके वो उनकी चापलूसी करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
ठीक है, ये हकीकत बात है, है ना।
अब देखो, बिल्कुल
ये लोग भी जो देखने वाले लोग हैं वो अपनी बात से सहमत भी होंगे, और कुछ जो भाई उनके ऐसे बोलते हैं कि चमचे हैं वो असहमत भी होंगे। पर मेरे को लगता है कि सत्य को सत्य बोले तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि भाई देखो घोड़े बोल नहीं सकते तो घोड़े की आवाज़ है हम, और अगर घोड़े के लिए भी कोई नहीं बोलेगा तो मेरे को लगता है फिर तो क्या मतलब है।
जी। देखिए प्रदीप भाई, आपने देखा होगा जब भी हमारी रिंग में कभी भी विवाद हुआ है केसरिया को लेके, हम अकेले नहीं खड़े होते हैं, पब्लिक खड़ी होती है साथ में, सौ डेढ़ सौ लोगों की भीड़ होती है साथ में।
बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम तो किसी को इनवाइट नहीं करते कि आप चलो हमारे साथ विवाद करो। तो ये केसरिया का एक जो नाम है, जो लोगों की क्रेज है कि भाई हाँ
वो क्रेज है लोगों में, जैसे ये अति सुंदर का और ये देखो ये जो केसरिया का, इन घोड़ों का कुछ ऐसा क्रेज है, ये हाइट में कम है पर मेरे को लगता है कि छियासठ इंच वालों पे भी भारी है, पॉपुलरता में देखे तो।
भारी है, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये वो उनका जो प्रेम है ना, उसकी वजह से ये विवाद में ये लोग इकट्ठे होते हैं। हम तो सिर्फ उधर जाते हैं अपील करने के लिए।
बिल्कुल। हम्म
अब अपील करने जाते हैं तो हमसे पहले तो पब्लिक उधर खड़ी होती है।
हम्म
तो हमारा कोई इंटेंशन ऐसा नहीं होता कि हम कोई शो ख़राब करें या फिर शो में विवाद, हमें विवाद करना पसंद नहीं है। हम तो कोई ऐसे गैंगस्टर तो है नहीं कि जहाँ के विवाद करना हमारा कोई शौक है।
<laughs> पर नहीं, पर देखो सर एक चीज़ ये भी है ना, देखो आप करते हो, मेरे को लगता है कि ऐसी आवाज़ हर घोड़े वाले को उठानी चाहिए जिसके घोड़े के साथ में वास्तव में रिंग के अंदर गलत होता है।
हाँ
पर आज क्या होता है कि जब गलत होता है ना, आदमी रिंग के बाहर घोड़ा लेता है और अपने घर पे सीधा, यानी रिंग में घोड़ा लड़ता है मालिक के लिए, और जब बात आए मालिक की तो मालिक घोड़ा लेके घर आ जाता है।
देखो, हम्म, देखिए प्रदीप भाई, अ, हर एक का अलग अलग स्वभाव होता है। अब अगर मुझे जानवर बेचने हैं और इससे पैसा कमाना है तो मैं ये सोचूंगा कि भाई क्यों मैं ये पुराने लोगों से दुश्मनी लूं।
बिल्कुल।
तो अपना तो ऐसा कोई इसमें क्राइटेरिया है नहीं कि इससे करोड़ों रुपए कमा लेने।
हम्म हम्म
तो अपन का एक ही है, देखो सच के साथ खड़ा होना है। अगर सब मान लो कि मेरे घोड़े को किसी ने रिलेशन की वजह से या मैंने कोई शो में स्पॉन्सरशिप दे दी इसकी वजह से फर्स्ट नंबर दे दिया और सेकंड नंबर पे जो घोड़ा आया है वो ज़्यादा डिजर्विंग है।
हम्म
तो अपना तो इतनी भी हिम्मत रखते हैं कि वहाँ पे स्टेज पे जाके बोल दें कि भाई मेरे घोड़े को फर्स्ट नहीं सेकंड कर दो, उसको फर्स्ट कर दो।
हम्म
अपना तो एक ही है कि किसी भी घोड़े के साथ, ऐसा नहीं केसरिया के साथ या मेरे साथ, किसी भी घोड़े के साथ नहीं होना चाहिए।
हम्म। ये तो हम तो देखो एक ओवरऑल में हम आपके साथ बैठे इसलिए हम केसरिया की बात कर रहे हैं।
हाँ।
बाकी ये चीज हर उस घोड़े वाले के लिए फॉलो होती है जो साल भर मेहनत करता है और रिंग में अपने घोड़े लगाता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और आप कहीं भी चले जाओ दुनिया में, ठीक है ना, तो एक कंपटीशन होती है। अब कंपटीशन तो फेयर होनी चाहिए। अब कंपटीशन ही फेयर नहीं होगी तो क्या मतलब रह गया फिर?
बिल्कुल।
तो खाली घोड़े को डिस्प्ले ही कर दो, बेटर ऑप्शन है।
तो मेरे को लगता है आज यही कारण है कि रिंग में घोड़े कम और डिस्प्ले में ज़्यादा लगते हैं।
ज़्यादा बिल्कुल।
मेरे को लगता है, ऐसा भी लगता है कि जैसे रिंग में बहुत सारे लोग बड़े अरमानों के साथ में घोड़ा लेके जाते हैं, बड़े अरमानों के साथ में लोगों ने उनको घोड़ा बेचा हुआ आता है कि भाई साहब ये रिंग में कटेगा नहीं, और जब उसका घोड़ा किसी भी पोजीशन पे नहीं आता ना, तो मैंने ऐसे भी लोग देखे हुए हैं जो टेंट के अंदर बैठ के रोते हैं, पीते हैं, गाली भी देते हैं, और फिर जो उनके दूसरे चमचे होते हैं उनको समझाते भी कि भाई कोई बात नहीं, इस रिंग में नहीं आया तो दूसरी में भी आएगा।
बिल्कुल। हम्म। जी जी। तीसरी में <laughs> होता है बिल्कुल।
<laughs> तो ऐसे बोलते हैं, वो झूठी सांत्वना उसको देते हैं। तो भाई ऐसे मत करो। ये क्या है, देखो भाई घोड़ों का व्यापार है, आगे पीछे कैसे भी कर लो, चलाना हम ही लोगों को है, कोई, क्योंकि कोई भी फैक्ट्री हो या कुछ भी हो, चलाते लोग ही हैं, और लोगों के हाथ में ही उसको खराब करें या सही करें।
बिल्कुल। बिल्कुल सही बात है। देखो प्रदीप भाई, 25-50 लाख हर साल घोड़े के पीछे रिंग में लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। काफ़ी लोग हैं जो लगा सकते हैं इतने पैसे और नंबर लेके आ सकते हैं, लेकिन नंबर ला के फिर घोड़ा प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा, ठीक है, पब्लिक घोड़े को पसंद नहीं करेगी।
हम्म बिल्कुल। हम्म नहीं तो प्रोड्यूस करे नहीं करे घोड़ा बिक तो जाएगा।
देखो वही बात आती है, अगर पैसा ही कमाना है तो तो इसके अंदर कुछ भी आप कर सकते हो।
<laughs> हाँ। <laughs> नहीं, आप आप क्या मानते हो रिंग में आज जो घोड़े लोग सेटिंग से मान के, हम तो कह रहे हैं बिल्कुल सेटिंग नहीं होती, सो इतने ईमानदार होते जिसकी कोई हद नहीं है ना, हम ऐसे बोल रहे हैं, कहीं भाई दिल पे ले जाएंगे बहुत सारे लोग, है ना, दिल पे मत लेना भाई।
नहीं अपन ऐसा
तो आप ये बताओ, मान के चलो घोड़ा लोग रिंग में लगाते विनर भी बनते, तो आपको क्या लगता है कि वो घोड़े को इसलिए विनर बना रहे कि भाई हमारे घर में बहुत ज़्यादा जश्न करेंगे या फिर भाई बाहर विदेश में भेजेंगे?
हम्म।
घोड़े को रिंग में जो सेटिंग के थ्रू लोग विनर बना रहे इसलिए बना रहे कि भाई हमने घोड़ा लिया तो ये साला अच्छी कीमत में बिक जावे।
अब हर एक का अलग अलग शौक होता है प्रदीप भाई। मैंने तो घोड़ा मार्केट में ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जिसका शौक है कि नाम टॉप पे रहना चाहिए, किसी का शौक है कि ज़्यादा पैसे कमा लेने हैं।
पर सर उन लोगों की क्वांटिटी कम है ना, वो जब ऐसे बोलते हैं ना, इसे पेड़ में बहुत सारे फूल लगे हुए हैं, किस पेड़ के अंदर हल्का सा कीड़ा लगा हुआ है वो दिखेगा नहीं।
हाँ। सही बात है,
तो ऐसे ही घोड़ा मार्केट में ऐसा नहीं है कि सारे लोग एक जैसे। आज भी ऐसे जज हैं जो रिंग के अंदर जाते हैं ना तो किसी के दबाव में नहीं रहते।
सही बात है।
उनको जब ये बोला जाता है ना कि भाई इस घोड़े को विनर बनाना है, तो ऐसे भी मैंने जज देखे हैं जो तख्ती छोड़ के और रिंग के बाहर आ जाते हैं।
नहीं है बिल्कुल।
ऐसे भी मैंने जज देखे हैं। पर होता क्या है, जब दो जज अगर गलत करते हैं ना तो उंगली सबों के ऊपर उड़ जाती है।
प्रदीप भाई, ये मेरे हिसाब से तो जजों की ज़्यादा गलती नहीं है, गलती है जो अपनी सिस्टम है ना जजिंग की, उसकी।
हम्म।
हमें जो इंटरनेशनल शोज़ होते हैं, जैसे अरेबियन सबसे पॉपुलर है शोज़ में, तो उनकी जो सिस्टम है ना, वो सिस्टम स्टडी करके उसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए कि जज को करना है गलत या ऑर्गेनाइज़र को गलत करना है, लेकिन सिस्टम ही इतनी स्ट्रांग है ना, ना जज कर पाएगा ना ऑर्गेनाइज़र कर पाएगा।
नहीं देखो सर, हमारे उसके पीछे आप जो कह रहे हो मैं आपकी बात से एग्री हूँ, पर हमारे यहाँ पे एक सबसे बड़ी वजह और है ना।
हम्म।
अब देखो हो सकता है कि इस वीडियो के बाद में आधे लोग तो मेरे खिलाफ हो जावे, है ना, आधे जज ऐसे सोचेंगे भाई ये तो हमारे खिलाफ बोल रहा है, लोगों को भड़का रहा है।
हाँ। हम्म।
पर भाई ये हकीकत है, जो लोगों के पास घोड़े हैं ना और आप साल भर मेहनत करते हो और पसीना बहाते हो, मेरे को लगता है जब पसीना वो सिर से लेके एड़ी तक आता है, वो लोग मेरी बात से एग्री जरूर होंगे, कोई होए या ना हो, है ना।
सही बात है।
घोड़े को रिंग में लेके गए और जो जज उसके साथ में यानी कि गलत कर देते हैं, तो मेरे को लगता है कि वो घोड़ा कहीं ना कहीं अपने आप में भी डिमोटिवेट हो जाता होगा, कहीं ना कहीं वो मालिक भी ये सोचने लग जाता है कि यार ये कोई काम का घोड़ा नहीं है, इसको हम बेच दें।
हाँ।
ऐसे भी बहुत सारे घोड़ों के साथ हुआ है।
नहीं होता है, लेकिन देखो प्रदीप भाई, केसरिया की मैं बात करता हूँ आपको, तो उसको तो चमकना ही था, उसको कोई कोई नहीं रोक सकता उसको, ठीक है ना।
ऐसे बोलते चमकने वाले को कौन रोक सकता है। बिल्कुल।
तो उसने तो उसका नाम किया, जितनी भी उसके ऊपर आफत आनी थी आ गई, लेकिन वो घोड़ा रुका नहीं, उसने उसका नाम कर लिया, अपने हिसाब से कर लिया नाम।
हम्म। हम्म। आप तो उसे उभर के हम्म।
मेरा भी कोई रोल नहीं है, घोड़े ने उसका नाम खुद कर लिया, लेकिन घोड़े के अंदर जो है वो तो कोई नहीं निकाल सकता।
हम्म। बिल्कुल।
तो इस, ये तो स्टार है, स्टार ही रहेगा।
स्टार तो स्टार ही रहता है, स्टार को कोई जीरो पे लाना मेरे को लगता है घोड़ों में इतना आसान नहीं है।
हाँ। कोई कोई नहीं कर सकता।
हाँ कुछ लोग उसकी बुराई करके ये हो सकता है कि भाई चार पांच घोड़ी आपके पास कवरिंग के लिए आने वाली वो रुक जाएंगी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला फर्क।
कोई देखो, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे।
हाँ और देखो आप बिजनेसमैन हो, मेरे को लगे इतना तो आप अपने बिजनेस से ही कमा लेते होगे, क्योंकि घोड़ों में इतना खर्चा होता है कि आम आदमी तो मेरे को लगे खर्चा कर भी ना सके।
भाई नहीं, सही बात है। घोड़ों अगर पैसा ही कमाना होता तो मैं इधर नहीं करोड़ों के घोड़े ला के लाइन खड़ी कर देता, लेकिन अपना को ब्रीडिंग करना है, अपना बस एक ही वो मोटो है कि भाई प्योर मारवाड़ी पैदा करने हैं और उसको मार्केट में देना है।
<laughs> बिल्कुल। हम्म। फिर अपने यहाँ सर देखो सबसे मेन कारण क्या है ना, जजिंग में जज बनते हैं जो लोग, उनको कोई डर नहीं है।
अगर मान के चलो अभी मेरे को पता है कि अगर मैं किसी का मर्डर कर दूंगा ना तो मेरे को पुलिस पकड़ के ले जाएगी, मेरे को तिहाड़ जेल में ले जाके बंद कर देंगे, पुलिस वाले बर्फ़ पे लिटा के मारेंगे, मेरे करंट लगाएंगे, तो मेरे को डर है।
हम्म।
गलत करने से पहले मैं हज़ार बार सोचूंगा। पर रिंग में जो जज खड़े होते हैं ना, उनको डर नहीं है। उनको पत, ये पता है कि हम कुछ भी कर लेवें, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, थोड़ा बहुत हल्ला मचाएंगे, लोग चले जाएंगे अपने घर पे।
सही बात है।
इस रिंग में जज नहीं बनूंगा तो मैं दूसरी में जाके बन जाऊंगा। अब इस रिंग ऐसा तो है नहीं अपनी रिंगों में कि भाई साहब अगर आपने जजिंग गलत करी तो आपको दो साल की जेल होगी, कोई ऐसा नियम तो नहीं है ना। और मेरे को लगे जब तक किसी भी चीज़ में काम में करो डर नहीं होता ना, तब तक आदमी गलत करना बंद नहीं करता है।
सही बात है। देखो ये प्रदीप भाई कैसा है कि आज तक किसी ने ऐसा केस किया नहीं है। अगर एक बार कोई केस, हाँ।
दाप उल्टा पड़ गया ना, जैसे कि रतन कांटा वाला केस उल्टा पड़ा, पूरा घोड़ा मार्केट रातों रात चेंज हो गया है ना।
हाँ। बिल्कुल।
तो अपने उनकी हिम्मत की भी दाद देते कि आज जो लोग डीएनए के प्रति इतने वो हुए कि आज कोई भी बच्चा वगैरह कुछ भी लेते तो भाई पहले डीएनए, उससे पहले डीएनए मांगते थे क्या?
बिल्कुल। जी जी जी।
तो ये घोड़ा मार्केट पलटा ना, तो मेरे को लगता है कि ऐसी कुछ क्रांति,
इसी में, इसमें भी आनी चाहिए शोज में।
हाँ जै, जैसे ऐसे बोलते हैं ना कि पुरानी पिक्चरों में जब आतंक बढ़ता था तो मिथुन चक्रवर्ती आ जाता था, तो कोई मिथुन चक्रवर्ती इधर भी आना चाहिए जो इन शो का रुख बदले।
सही बात है भाई।
और देखो ये एक हंसने वाली बात नहीं, जो लोग घोड़े रखते हैं ना वो मेरे को पता है। अभी जैसे मैं वीडियो बनाता हूँ तो मैं वीडियो बना सकता हूँ, अगर मेरे को कोई कहना भाई साहब घोड़ा पे खरखरा मारना है तो मेरे से नहीं होगा।
हम्म। नहीं होगा।
पर जब मैं लोगों को देखता हूँ, जैसे वो भाई ने कल घोड़ा पकड़ के रख रखा था, तो मैं उसको पूछ रहा, मैंने भाई कितनी मेहनत लगती है, तो वो बंदा वो ही जानता है कि घोड़ा जब पकड़ते हैं, जो जो बंदे घोड़े पे मेहनत करते हैं और उनको जब उसका रिजल्ट नहीं मिले तो आदमी को कितना गुस्सा आता होगा,
अरे प्रदीप भाई बंदे भी इतने डीमोटिवेट हो जाते हैं ना कि उनको घर पे आके उनको भी हमें मोटिवेट करना पड़ता है।
समझाना पड़ता है।
हाँ कि भाई देखो ये सब ऐसा होता है, तो इसमें क्योंकि क्या होता है अगर वो बंदा भी डीमोटिवेट हो गया ना तो उसका भी इंटरेस्ट को कम होता जाएगा कि इतनी मेहनत हम कर रहे हैं लेकिन रिजल्ट तो नहीं मिल रहा।
हम्म, कम हो जाएगा। और एक बात मेरे को ध्यान है, एक बात गैरी भाई ने अपने वीडियो में बोली थी, वैसे उस चीज़ से मेरे को एक ध्यान आया, गैरी भाई ने बोला एक घोड़ा था, पता नहीं किसका नाम बताया था, कि वो घोड़ा रिंग में उसको दूसरे तीसरे नंबर पे दे दिया था, बाकी वास्तव में घोड़ा डिजर्व करता था, बोला उसकी वजह से उस घोड़े का कैरियर ख़त्म हो गया।
हम्म। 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 हाँ होता है ना, कई बार होता है ऐसा।
तो मेरे को लगता है कि भाई जो ये जज लोग हैं वो उनको मेरी बात थोड़ी बुरी तो लगेगी, और बुरी लगे तो कोई दिक्कत नहीं, मैं घर आके तुम्हारे से माफ़ी भी मांग लूँगा, इसमें कोई ऐतराज़ नहीं। पर यह कि तुम्हारे घर पे भी घोड़े हैं तो भाई तुम दूसरों के घोड़ों के साथ जजिंग करते हो ना, तब सही करो। और दूसरा मेरा जो शो वगैरह करवाते हैं उन लोगों से ये भी निवेदन है, जिनके घर में कभी कोई टट्टू भी पैदा नहीं हुआ ना उनका कभी कोई घोड़ा रिंग में विनर बना, ऐसे जजों को जज मत बनाइए, क्योंकि उनके खुद के घोड़े तो जज नहीं बने तो वो रिंग में जाके क्या जजिंग करेंगे बताओ, कर सकते हैं सर?
जी। नहीं सर आ-
मान के चलो मैंने कभी कोई फैक्ट्री खोली नहीं, और मेरे को एकदम कोई फैक्ट्री दे देवे तो मैं उस फैक्ट्री को चला सकता हूँ? आपकी फैक्ट्री में चला सकता हूँ कल जाने के बाद?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं चला सकता ना।
देखो, कोई भी चीज़ है ना, उसके लिए एक एजुकेशन चाहिए।
हम्म।
अपने इधर तो जज बनने के लिए भी कोई एजुकेशन का सिस्टम नहीं है।
नहीं नहीं, हमारे यहाँ सर जो जज बनते हैं उनके पास एजुकेशन बहुत ज़्यादा है, पर वो एजुकेशन इतनी ज़्यादा है <laughs> कि वो खाली जज बनने के लिए ही है, बाकी का
नहीं, वो जज बनने की जो एजुकेशन है वो ऐसी एजुकेशन है कि कैसे अपन किसी की पास जाके उसकी चापलूसी करके कैसे जज बने, वो एजुकेशन है।
बिल्कुल। यानी हमारे यहाँ चापलूस होगी तो ऐसी है यार, कभी कभार मैं बैठा रहता हूँ या कभी सोचता हूँ, मैं कहता हूँ यार चापलूसी की भी हद होती है, यानी कि यानी भारत देश आज़ाद हुए मेरे को लग रहा है कितने साल हो गए हैं, पर आज भी लोग इतनी चापलूसी में पड़े हुए हैं।
हाँ हाँ, गुलाम बने हैं।
तो भाई मेरे को लगे जिनकी तुम चापलूसी कर रहे हो ना वो भी तुम्हारे काम नहीं आने वाले, ये बात लिख के रख लो। चापलूसी करने से ये हो सकता है कि तुम्हारे को रिंग के अंदर थोड़ी सी तवज्जो दे देंगे, है ना।
हाँ।
तो मेरे को लगता है कि भाई अब रिंग आने वाली है, रिंगों का दौर चालू होने वाला है। अगर वास्तव में कोई जज आपके घोड़े के साथ में गलत करता है तो मेरे को लगता है कि अपने घोड़े की आवाज़ बनो। अगर घोड़े मेरे को लगता है कि खुद बोलता होता ना तो अपना बदला खुद ही ले लेता।
देखो प्रदीप भाई, अगर आप अपने लिए आप नहीं बोल सकते हो तो आपसे बड़ा तो कोई कायर है ही नहीं ना।
मैं वही तो कह रहा हूँ, रिंग में तीन घंटे घोड़ा खड़ा रहता है धूप में, जब उसका नंबर आता है तो वो बराबर कान वान मिला के पूरा सेट रहता है।
हाँ। सही बात,
जब घोड़ा हार जाता है तो मालिक घोड़ा पकड़, अरे मेरे को नहीं लेना सर्टिफिकेट, मैं जा रहा हूँ घर। <laughs> तो घोड़ा भी कहता होगा यार क्या कायर आदमी के पास में आया।
सही बात है।
तो भाई अपने घोड़े की क्या है आवाज़ बनो, क्योंकि आप पूरी साल भर मेहनत करते हो और कितनी मेहनत होती है ना घोड़े में वो आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ। तो भाई देखो, कोई भी आदमी आपको इस घोड़ा मार्केट में खाने के लिए नहीं देगा, या फिर आपका पड़ोसी भी नहीं देगा, आपका रिश्तेदार भी नहीं देगा, है ना। जब आपके घोड़े के साथ में गलत होता है, आप उसके साथ में पूरी मेहनत कर रहे हो, पूरा सौ परसेंट दे रहे हो, तो मेरे को लगता है जब आपके घोड़े के साथ में गलत होना तो आवाज़ उठाओ। मैं ये नहीं कह रहा कि आप विद्रोह करो, ताला तलवार लेके पहुंच जाओ, गोलियां चलाओ, पर ये अपने घोड़े की आवाज़ बनो। अगर आपके घोड़े में कमी है तो ये भी आप जानो कि भाई मेरे घोड़े में क्या कमी है।
बिल्कुल। देखो
ऐसा नहीं है कि जबरदस्ती के तुम जाके लड़ो, वास्तव में अगर आपका घोड़ा डिजर्व करता है तभी बोलो।
देखो, कई बार हमारे घोड़े के नंबर नहीं आए हैं तो हर बार हमने विवाद नहीं किया है, ठीक है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
हमने उस टाइम पे समझा, जाना कि क्या कमी है हमारे घोड़े में या फिर हम में क्या कमी रह गई तैयारी करने में, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल।
आपको बताओ, रणसी शो में हम घोड़े को लेके गए थे, तो रणसी शो में हमारे घोड़े का नंबर नहीं आया था, तो उधर हम नहीं, फर्स्ट रणसी शो में, तो उस टाइम पे हमने विवाद नहीं करा था, क्योंकि हम हमने खुद ने देखा कि मैं क्या करता हूँ सर, अभी मैं रिंग के बाहर खड़ा रहता हूँ, तो मैं देखता हूँ प्रेजेंटेशन वगैरह जो भी है, हाँ हाँ हाँ, क्या कर क्या रहे।
हम्म। बिल्कुल। अभी रिसेंट में लेके गए थे? अच्छा, फर्स्ट रनसी शो में। कैसे घोड़े आ रहे हैं, क्या करके लेके आ रहे हैं।
तो उस टाइम पे मैंने ये सीखा कि भाई मेरे घोड़े का प्रेजेंटेशन ठीक नहीं था। अब घोड़े ने जज के सामने जाके प्रेजेंट ही नहीं किया, खड़ा ही नहीं रहा ठीक से, ठीक है ना। तो उस टाइम पे फिर वो सीख के आए, फिर वो तैयारी की, फिर बाउंस बैक किया। उसके बाद में फिर
और मेरे को लगता है देखो रिंग में जाने के बाद में फालतू में विवाद करे वो आदमी भी मेरे को लगता है कि गलत है।
वो भी गलत चीज़ है, बिल्कुल।
उससे क्या होता है, जो जज रिंग में सही जजिंग जिन्होंने की है उनके ऊपर भी है ना वो सवाल उठाता है। तो मेरे को लगता है कि ये चीज़ है ना, आप पहले कुछ भी विवाद करने से पहले ना आप एक बार जजों से ज़रूर बात करो, उनसे पूछो कि सर मेरे घोड़े में क्या प्रॉब्लम है, एक बार मेरे को बताओ।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो प्रदीप भाई, आज भी मेरे पास जितने भी हमारे विवाद हुए हैं ना, उनके प्रूफ मेरे पास है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि विदाउट प्रूफ हम किसी के साथ भी जाके विवाद करते थे। हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी भी शो वाले के साथ, कोई भी जज के साथ, लेकिन गलत हुआ है तो उसके लिए हम बोले हैं और उसका प्रूफ भी है अपने पास।
तो सर कभी कभार ऐसा भी होता है कि जैसे रिंग में आपने विवाद, जैसे घोड़े के लिए आवाज़ उठा दी, कभी कभार ऐसा भी होता है कि पीछे से जैसे देखो घोड़ा मार्केट है, सारी बातें आई जाती है कि किसी ने घोड़े को बदनाम करने की कोशिश कर रहा हो, ऐसी बातें भी कभी कभार कान में आती है, क्योंकि हमारे यहाँ घोड़ा मार्केट में कभी कभार ऐसा हो जाता है।
हम्म। हाँ, प्रदीप भाई, खूब कोशिश की है लोगों ने इसको बदनाम करने की, ठीक है।
हम्म।
केसरिया को बदनाम करने के लिए जितना हो सकता है सब किया लोगों ने, लेकिन ये बदनाम हुआ ही नहीं, उल्ट हाँ, और उल्टा ये घोड़ा ना, जितना वो लोग ने बदनाम करने की कोशिश, उतना पॉपुलर होता गया घोड़ा।
जिसका बाप अति सुंदर हो उसको कौन बदनाम कर पाएगा। <laughs> उतना ऊपर आया। ऐसे बोलते हैं कि वो एक चिकनी मिट्टी नहीं आती जिसमें जैसे पैर धस जाते हैं, फिर वो आदमी ताकत लगा के ऊपर आता है, यानी अपनी किस्मत जो है वो खुद चमकाई है।
हाँ। हाँ। जी जी। बिल्कुल।
तो भाई बस इस वीडियो के द्वारा भाई हमारा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है कि भाई हम आप लोगों को भड़काएं या कुछ करें, बस ये हमारा उद्देश्य है कि आप लोग रिंग में अपना घोड़ा लेके जाते हैं, जो जज लोग हैं सब सम्माननीय हैं, उनसे बस इतना सा ही निवेदन है कि भाई रिंग में है ना आप किसी के दबाव में आके या भाई किसी को आपने घोड़ा बेचा हो या फिर आपको किसी को घोड़ा बेचना हो, ये सोच के आप जजिंग ना करें। आप रिंग में जब खड़े हो ना, आप ये सोचो कि आप भगवान हो और वास्तव में ही भगवान हो और वास्तव में जज भगवान है।
बिल्कुल एक फेयर, बिल्कुल भगवान है।
हाँ, और देखो जो सारे लोग हैं उनको पता है घोड़ा सूर्यपुत्र है, ये मैं ही नहीं कह रहा, ये आपको भी पता है। तो भाई सूर्यपुत्र के साथ में इंसाफ करो, बस मेरा इतना सा ही कहना है आप लोगों को।
हाँ। और इसको एक फेयर गेम बनाइए जहाँ पे नए लोग आए और जीत सके और उनके साथ गलत ना हो उनका।
और मेरे को लगता है कि अभी नए नए लोगों का आने का सिलसिला जारी है, बहुत जोश के साथ में नए लोग आ रहे हैं, तो उनका जोश बढ़ाओ, ना कि उनका जोश कम करो।
बिल्कुल। घटाओ, ठीक है।
ओके सर, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे को लगता है कि इस टॉपिक पे भी बात करने के लिए आदमी में जिगरा चाहिए, पर ना बहुत सी बार मैं कभी बात करता हूँ तो लोग कहते हैं प्रदीप भाई नहीं यार कंट्रोवर्सी में आ जाऊंगा, लोग क्या सोचेंगे।
सही बात।
पर मेरे को बोलते हैं कि अपने घोड़े के हक के लिए अगर बात कर रहे हो तो इसमें कोई बुराई नहीं है।
नहीं देखो, दूसरा क्या है कि अपन सच बोल रहे हैं, झूठ तो बोलना नहीं है।
हम्म बिल्कुल।
कोई ऐसा तो नहीं है कल ये स्टेटमेंट दिया परसों फिर उससे पलट जाएंगे।
फिर आपको इसलिए भी बोला ना, आपको चमचागिरी नहीं करनी है ना, जो चमचा चमचागिरी करनी हो तो भी नहीं बोले ना आदमी।
हाँ
<laughs> तो दोस्तों आपने इस वीडियो के अंदर भाई रिंग के मुद्दे पे भी हमने सर से बात करी, केसरिया के बारे में भी बात करी, बाकी केसरिया के जो बीज वाले आप इस वीडियो में देख भी पा रहे हो।
सही बात।
तो हमने आपको पहला पार्ट भी दिखाया, तो किसी भाई ने अगर वो पार्ट भी नहीं देखा हो तो आप उस पार्ट को भी जाके देख सकते हैं। बाकी अगले नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम आपको और भी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। अब भाई ये जामनगर आएँ तो सर से हम जितना ले सके उतना ले लें कि बाद में जामनगर आना हुए नहीं हुए। <laughs> ओके दोस्तों, थैंक यू.